कारगिल विचे दिवस की 25 वी बरसी की अगले ही दिन सुबह सुबह जमु कश्मीर में गोलियों की गुंज सुनाई दी कुपवाड़ा जिले में एक बार फिर सेना के जवान और दहशत गर्द आमने सामने आ गए देखते ही देखते दोनों और से ताबर तोड फाइरिंग शुरू होने लगी सैनिक आतंकियों को मुहतोर जवाब दे ही रहे थे कि अचानक तीन जवानों को गोली लग गए ये एंकाउंटर कुपवाड़ा के कुमकरी इलाके में हुआ बताया जारा है कि सुरक्षा बलो को यहां संभावित आतंगवादी गति विडियों की सूच ना मिली थी जिसके बाद से सैनिक आतंकियों को खोच रहे थे इस दोरान जैसे ही जवानों की नजर आतंकियों पर पड़ी तो उन्होंने बचने के लिए सुरक्षा बलो पर फायर जोग दिया फिर एंकाउंटर शुरू हो गया जिसमें कम से कम तीन जवान गोली लगने से घायल हो गए जानकारी के मताबिक कुपबाड़ा में तीन दिनों से ये दूसरी मुठवेड है जो आतंगवाद विरोधी अवियान के दोरान शुरू हुई कुपबाड़ा में मंगलवार यानी तेश जुलाई को भी सेना और दह्षतगर्दों के बीज मुठवेड हुई थी जिसमें एक अग्यात आतंगवादी धेर तो एक जवान शहीद हो गया था सूत्रों से खबर है कि करीब 40-50 आतंगवादियों का एक समुझ जम्मु कश्मीर के पहाडी जिलों में छिपा हुआ है जिसकी तलाश में सेना के जवानों ने बड़े स्तर पर आतंगवाद विरोधी अवियान चलाया हुआ है फिलहाल कुबवाड़ा में जवानों ने इलाके को चारों तरफ से घेरा हुआ है और चप्पे चप्पे पर सैनिकों की पैनी नजर है आतंग्यों की तलाश में सर्च ओप्रेशन लगातार जारी है लेकिन जिस तरह से जम्मू में आतंग की दहशत बढ़ती जा रही है आए दिन आतंग की अपनी काईराना हरकत से जवानों को निशाना बना रहे हैं वो चिंता का विशे है ऐसे में केंद्र सरकार पर सवाल उठने लाजमी है क्योंकि जम्मू कश्मीर में आर्टिकल 370 हटाने के बाद आतंगवाद का खात्मा करने का दावा किया गया था लेकिन आज भी जम्मू वासी इस दहशत के साय में जीने को मजबूर है